तो इस तरीके के प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है, ये एक बड़ा सवाल आता है। इसमें जो है ट्रांसफॉर्मेशन इफिकेसी या ट्रांसजेनिक प्लांट्स को सेलेक्ट करने की बात की जा रही है। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा रीड आउट करने की कोशिश करें तो a group of researchers a group of researchers are testing new agents M one and M two. मान लेते हैं कि कोई रिसर्चर का ग्रुप था, वो दो पर्टिकुलर एजेंट्स का जो है यूज करे, एम वन है एंड एम टू है। Their efficacy in selecting transgenic plants, कि वो ट्रांसजेनिक प्लांट्स को कितनी एफिकेसी से जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। When they perform tissue culture experiment using three explants, इन्होंने दो एजेंट्स को जो है चेक करने के लिए यूज किया था, एम वन को यूज किया था और एम टू को। और जो एक्सप्लांट्स इन्होंने लिए थे, चाहे वो टिश्यू एक्सप्लांट्स हो, लीफ एक्सप्लांट्स हो या कोई भी हो सकता है, तो वो आपके ए है, बी है और सी है, ये तीन एक्सप्लांट्स इन्होंने यूज किया without agrobacterium transformation, agrobacterium transformation के बिना, and selected and regenerated plants on M one and M two. Select किया और रीजनरेट किया एम वन और एम टू पे, कि एम वन पे कौन कौन रीजनरेट हो रहा है और एम टू पे कौन कौन रीजनरेट हो रहा है। And the regeneration frequencies were obtained, regeneration frequencies को फिर ऑब्टेन किया गया। अब याद रहे, जब हम सिलेक्शंस की बात करते हैं, ठीक है ना, तो सिलेक्शन में दो तरीके के सिलेक्शंस आते हैं, एक होता है पॉजिटिव सिलेक्शन और एक होता है नेगेटिव सिलेक्शन। ये दो तरीके के सिलेक्शंस जो हैं वो आपके आते हैं, positive selection and negative selections. And जब हम जनरली नेगेटिव सिलेक्शंस के ऊपर चर्चा करते हैं तो नेगेटिव सिलेक्शन का एक रोल आता है। वो क्या होता है नेगेटिव सिलेक्शन का पंगा? नेगेटिव सिलेक्शन का ये पंगा होता है कि नॉर्मली जब भी आप स्पेसिफिकली क्या होता है कि कोई भी पर्टिकुलर एजेंट्स, जरा इसको देखिएगा, पॉजिटिव सिलेक्शन का क्या मतलब होता है कि हमारे पास जब कोई जीन प्रेजेंट है तब हम उसको सेलेक्ट कर रहे हैं तो वो एक पॉजिटिव सिलेक्शन होता है, वो होता है पॉजिटिव सिलेक्शन। और जब कोई जीन एब्सेंट है, जब कोई जीन एब्सेंट है तो अगर हम उसको सेलेक्ट कर रहे हैं तो वो क्या हो जाता है, वो नेगेटिव सिलेक्शन होता है, है ना। नेगेटिव सिलेक्शन का मतलब है कि अवेलेबल नहीं होना चाहिए। और मोस्ट ऑफ द केसेस में negative selection represents, negative selection में क्या होता है, नेगेटिव सिलेक्शन में ग्रोथ नहीं होती। जैसे एंटीबायोटिक वाला कंडीशन अगर याद आ रहा हो नेगेटिव सिलेक्शन में कि अगर हम उसको ग्रो करते हैं तो ग्रोथ नहीं होना एक अच्छे एजेंट्स की जिम्मे जो है कह सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। तो यहाँ पे अगर रीजनरेट करेगा तो वो एजेंट अच्छा नहीं है और रीजनरेट नहीं करेगा तो वो एजेंट अच्छा माना जाएगा। फॉर अ ग्रेटर सिलेक्शन या किसी भी पर्टिकुलरली ट्रांसजेनिक प्लांट को सेलेक्ट करने के लिए regeneration frequency should be minimum.
समझ में आ रही बात कि ये रीजनरेशन फ्रीक्वेंसी जब नील होगा और मिनिमम होगा तो वो एजेंट अच्छा माना जाएगा। रीजनरेशन फ्रीक्वेंसी जिसकी कम होगी, रीजनरेट नहीं करेगा तो हम उसको नेगेटिव सिलेक्शंस के लिए जो है वो यूज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में इस टेबल को अगर आप देखेंगे थोड़ा सा, तो थोड़ा जूम कर रहा हूं मैं, ठीक है। अब इस चीज को अगर आप देख पा रहे होंगे तो ड्यूरिंग दिस प्रोसेस क्या हो रखा है कि ए एक्सप्लांट की जब हम बात करते हैं तो ए एक्सप्लांट जो है जब हम एम वन को, एम वन एजेंट को यूज कर रहे हैं तो 20 एम जी पर लीटर हो, 60 एम जी पर लीटर हो या 100 एम जी पर लीटर हो। 20 एम जी पर लीटर पे इसमें रीजनरेशन फ्रीक्वेंसी 44% है, मतलब 44% सेल्स रीजनरेट कर जा रहे हैं। इसमें 21% है, मतलब 21% सेल्स रीजनरेट कर जा रहे हैं। और ये जो है 100 एम जी पर लीटर में कोई रीजनरेशन नहीं हो रहा है, मतलब एम वन जो एजेंट है वो ए के लिए तब सुटेबल है जब 100 एम जी पर लीटर हो। We can simply say that कि एम वन जो है वो तब सुटेबल है जब 100 एम जी पर लीटर है तब, ठीक है ना। नहीं तो बाकी 20 एम जी पर लीटर वाला और 60 एम जी पर लीटर वाला सुटेबल नहीं है। 10 की ऊपर बात करते हैं एम टू के लिए, तो देखिए 10 एम जी पर लीटर में एम टू काम नहीं कर रहा है, इवन एम टू हम यूज नहीं कर सकते, नील नहीं कर पा रहा है। लेकिन 15 और 20, एम टू यहाँ पे जब 15 हो और 20 हो तो उस केस, उस एम जी पर लीटर को हम as a selecting, selecting agent use कर सकते हैं फॉर एक्सप्लेंट टाइप ए। ए को सेलेक्ट करने के लिए एम वन भी यूज किया जा सकता है और एम टू भी यूज किया जा सकता है, और दोनों का कॉन्सेंट्रेशन कौन-कौन सा यूज किया जाता है वो यहाँ पे मेंशन है। एम वन का 100 ग्राम एम जी पर लीटर और एम टू का 15 या 20 एम जी पर लीटर, क्योंकि उसमें रीजनरेशन फ्रीक्वेंसी नील है। ठीक, बी टाइप ऑफ एक्सप्लेंट के लिए जब हम बात करेंगे तो बी के लिए एम वन का कोई भी कंसंट्रेशन जो है वो एफिशिएंट नहीं है। For B type of explant M one can not be used for selecting agents. Selection agent की तरह जो है हम एम वन को यूज यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि बी जो है वो आपका बेसिकली एम वन के केस में कहीं पे भी नील नहीं शो कर रहा है रीजनरेशन। जबकि एम टू को देखिए, एम टू एवरी कॉन्सेंट्रेशन पे, हर एक कॉन्सेंट्रेशन पे जो है वो नील शो कर रहा है, मतलब चाहे 10 एम जी पर लीटर हो, 15 हो या तो 20 हो, इन तीनों केसेस में जो है 10 हो या 15 हो या 10, 20 एम जी पर लीटर हो, इन तीनों केसेस में जो है यूज किया जा सकता है। एंड जब ये यूज किया जा सकता है इसका मतलब है कि बी टाइप ऑफ सेल्स को सेलेक्ट करने के लिए एम टू जो है वो बेस्ट पॉसिबल कॉम्बिनेशन शो कर रहा है।
अगर M2 की बात करें तो M2 देखिए A और B में B को ज्यादा अच्छे से सेलेक्ट कर सकता है क्योंकि तीनों किसी भी कॉन्सेंट्रेशन पे वो जो है रीजनरेशन फ्रीक्वेंसी नील आ रही है। C को जरा देखिए, C टाइप ऑफ एक्सप्लेंट्स की अगर हम बात करें तो C टाइप ऑफ एक्सप्लेंट में कोई भी नाइदर M1 नॉर M2, ना ही M1 यूज कर सकते हैं और ना ही M2 यूज कर सकते हैं क्योंकि नील किसी में भी नहीं हो रहा है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ रही है। अब इनमें से पूछा जा रहा है कि which of the following statement is incorrect, सही कौन सा नहीं है। जूम कर लेते हैं जरा समझिएगा, लाइन पढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि M2 is stronger selection agent than M1 for explant type A and B। देखिए M2 जो है वो टाइप A एंड B के लिए स्ट्रॉन्गर है as compare to the A। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि M2 जो है उस केस में, in the case here M2 के केस में क्या हो रखा है, ये नील ज्यादा शो कर रहा है as compare to the M1। ठीक है, M2 is stronger. उसके बाद बात की जा रही है कि A concentration of 100 mg per litre of M1 and 15 mg per liter of M2 can be used for selection, uh, for the selection of transformed cell using type explant A. जो टाइप ए है उसके लिए हम यूज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं कि नहीं। 100 यहां पे देखिए और इस पे 15 और 20 के आसपास सही कर सकते हैं, ट्रू है। ठीक, सी वाला स्टेटमेंट थर्ड वाला पढ़ के देखिए, एमंग द थ्री एक्सप्लांट्स, तीन explants the type C is least suitable, among the type C least suitable at the tested concentration of M1 and M2. Type C जो है वो लीस्ट सुटेबल है M1 and M2 के लिए, बिल्कुल ये भी सही है। ठीक है, नाउ फोर्थ के लिए जरा देखिए, use of M1 with explant type B, use of M1 जो है टाइप बी के लिए is most ideal combination for the selection of transformant. M1 जो है एक्सप्लेंट टाइप बी के लिए मोस्ट आइडियल है, M1 नहीं है, M2 है जो बेस्ट सुटेबल पॉसिबल है, जो आइडियल है वो M2 है, M1 नहीं है। इसी वजह से ये स्टेटमेंट गड़बड़ हो जाएगा और यही जो है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, राइट। समझ में आ गया एक्सप्लेनेशन? चलिए great.
I'm Virendra Singh. I teach CSIR on.
तो इस तरीके।